मैं इस मौके पर सबसे पहले एक बार कुने प्रेंका दान्दी जी का बहुत-बहुत स्वागत करना चाहता हूँ जुन-जुनों की इस पावन धर्ती पर यह अतिहासिक जमीन है शेखावटी का यह मुख्याल है जुन-जुनों यहां जैसा वुला साथ ने कहा इंद्रा जी राजीर जी राहुल गानिय जी सोन्या जी सभी यहां लोग आए और एक जुड़ाव और एक संबन इस परिवार से बना हुआ है आज स्वर्गेशी श्राम होला जी की मूर्तिय का उनावरन प्रेंका जी के तरकलमों से हुआ है यह अपने आप में तिहास में एक और कड़ी जुड़ गई है हर पीडी का संबन लगाता बरता चला जा रहा है दोस्तों आप सब जानते हो आज से 30 दिन के बाद राजिस्थान की विदान सभा के चुनाव है 25 नवंबर को वोट परेंगे और प्रेंका गांदी जी ने जो बीड़ा उठाया है उसमन का समर्थन करने के लिए उनको ताकत देने के लिए आप सब यहां पर आज मौजूद हैं प्रियंका गादी जी ने जो मेहनत करी है चाहे वह इमाचल परदेश हो कंनातक हो वो सबाएं कर रही हैं मत परदेश में तेलंगाना में राजिस्थान में वो टॉंक में आई थी दौसा में आई थी जूंजूर में आई हैं और भी सभाएं होंगी राहूल जी की होंगी प्रियंका जी की होंगी लेकिन हम लोग ने इन चारों पांच उविदान सभा छेत्रों में जो अलग-अलग राज्यों में चुनाब हो रहे हैं वहां पर कॉंग्रेस पार्टी की स्थिती लगातार मज मिलेगा भार के जिनता पार्टी में जो नौ साल का कुशासन दिल्ली से चलाया है उसके हम सब गवाएं कोई वर्ग नों ने छोला नहीं मद्यों मर्ग हो सैनेक हो किसान हो नौजवान हो हर विक्ति को जहां से में लेकर लगातार उसके ऐसी नीतियों के दिर्मान किया जिस जोन जोनों के वो लोग और किसान जो जोनीतियों के खिलाफ थे मुखर अपने बात पो बोलते थे अंतरे केंड की सरकार को किसानों की दिमान के सामने जुखना पड़ा और तीनों काले कारूं वापिस लेने पड़े प्रेंका दानी जी नियुक्त नौजवान की बात रखी है नौजवान को पाकट देने का काम राजनीति की अगरें पंकी मर्खाला करने का काम इन सब लोगों ने किया है आज हम सब की जमेदारे बनती है और सात्यों जुझरों में तो शिकावटी में मुझे कहने में कोई स पूरा देश जानना चाहता है कि राजिस्थान की जनता किस करवट बैठेगी इन विदाथ सब्सक्राव के परणाम से आने वाले देश की राजमीतिते होने वाली है इन चुनावों में भाज दीजनताप पार्दी को समझ में नहीं आरा कि किस मुँ करें सारे चार सथ बंदकमर वह बैठे रहे अब चुनाव बाज़्या तो रथा लोड़ बैठ कर लारे हैं वां कि निती राजिस्थान में रही सिर्फ अरोब लगाने के नहीं उठाने के नहीं आज तक मैं बात पके साथ देख पूछना चाहता हूँ राजिस्थान के लिए आपका बिजन क्या है रोल मैट क्या है आप अगली पाइच साने परदेश को क्या देंगे आलोचना करना, बैमानी करना, लोगों को बरगलाना, हिंदु मुसल्मान की बात करना, मंदिर बर्जित की बात करना ये तमाम बाते करते हैं और हमारे कौन इसके साथ ही हमने जो मैनी दस्टे बनाया उसके दाब पे सरकार ने काम किया खाट की, बीज की, बिजली की, पानी की, सरक की, स्कूल की, शिक्षा की, छिकित्सा की इन बातों हो लेकर हम आगे बढ़े हैं और आज जन्ता ने बन मला लिया कि 30 साल की जो परिपाटी परदेश में कायर हो गई थी उसको तोड़ना है और पाट साल, पाट साल का जो मामला था, उसको समात करकर, सभी लोग भारी मगदान करकर और मैं को उस मन से कहना चाहता हूँ, होला साथ, आप के हाँ पर बादस बाने उम्मीदवार दे दिये और पिछली बाद जो जीत कॉंग्रेस पार्टी की हुई थी, उससे बड़ी जीत इस बाद जुन्यूर्स होने वाली है, मुझे इस बाद का पुरा दुश्वास है, मैं आप सब लोगों से कर्वत निवेदन करता हूँ, कि ये के बोट कॉंग्रेस की निशान को लगना चा और आप सब लोग जोती बाद काद आप में आप आए, आप सब का स्वागत और जैयन राम राम साथ